हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साइड में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करें, इससे मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए देर न करते हुए आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बहुत ही tasty crispy vegetable bread roll बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये ब्रेड्स का स्क्रब जो है बनाकर तैयार कर लिया है। स्क्रब बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग ये आठ से दस ब्रेड का इस्तेमाल किया था। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लगभग मीडियम साइज़ के चार उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने उबाल कर एक घंटे पहले ही रूम टेम्परेचर पे अच्छे से ठंडा कर लिया है और ठंडा होने के बाद इसके छिलके निकाल कर इस तरीके से इसे कद्दूकस कर लिया है। ध्यान रखें, इस तरीके के Bread roll बनाते समय आलू को हमेशा अच्छे से कद्दूकस करके ही डालें। इसी के साथ ही इस नाश्ते को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली। तो सब्जियों में लिया है कटा हुआ गाजर, प्याज, कटी हुई शिमला मिर्च, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, सभी सब्जियों को इस मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। आप चाहे तो इस नाश्ते को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा पनीर या चीज़ वगैरह ग्रेट करके डाल सकते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने सिर्फ सब्जियों का ही इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, इस नाश्ते को और भी चटपटा बनाने के लिए इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में मैंने लिया है आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, इसी के साथ ही हम इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। साथ ही में चटपटे फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर लगभग आधा चम्मच चाट मसाला लिया है। चाट मसाला की जगह में आप अमचूर पाउडर या नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इसी के साथ ही चौथाई चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। तो लगभग एक चम्मच नमक का मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है। अब हम बाइंडिंग के लिए इसमें लगभग एक टेबल स्पून इतना कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर यहाँ पर पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर की जगह में चावल का आटा भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही इस नाश्ते को और भी ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी ब्रेड स्क्रब लिया है, जो कि हमने पहले ही पीस के रखा था। ब्रेड स्क्रब भी यहाँ पर पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास थोड़ा सा ज़्यादा था तो मैंने डाल दिया है। साथ ही साथ इसमें थोड़ा सा ब्रेड डालने से नाश्ता जो है खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक चिकना सा डो जो है बनाकर तैयार करेंगे। ध्यान रखें, इस मिश्रण को मिक्स करने के लिए हम पानी वगैरह का इस्तेमाल जो है बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि हमने इसमें आलू को जो है उबाल के डाला है तो आलू में काफ़ी सारा मॉइस्चर रहता है, तो इसमें डो जो है आसानी से बन जाता है। दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से चिकना डो जो है यहाँ पर बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, हाथों को थोड़ा सा तेल लगाएंगे और तुरंत इसका नाश्ता जो है बनाना शुरू करेंगे।
तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें थोड़ा सा हाथों को पहले तेल लगा लेना है और अब हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा सा डो लेंगे और इसके रोल्स बनाएँगे। आप चाहे तो अपने पसंद के अनुसार मन चाहे शेप में इस नाश्ते को बना सकते हैं, जैसे कि टिक्की वगैरह बना सकते हैं या तो आप इसके बॉल्स भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने थोड़ा सा मिश्रण लेके हाथों के ऊपर इस तरीके से इसका रोल जो है बनाकर तैयार करूँगी। अगर आपको हाथों पे ये रोल जो है बनाना थोड़ा सा हार्ड लगता है तो आप इसे प्लेटफॉर्म पे या किसी प्लेट के ऊपर रख के बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ऐसा करने से हमें इस रोल में प्रॉपर तरीके से शेप मिलेगा, साथ ही साथ ये नाश्ता जो है जल्दी बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने एक रोल जो है बन के तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे प्लेट में रखेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी के सभी रोल्स को इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं एक एक करके मैंने सभी रोल्स को अच्छे से बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके लिए एक बढ़िया सी स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। स्लरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग दो टेबल स्पून इतना मैदा लिया है। आप चाहे तो मैदे की जगह में कॉर्नफ्लावर वगैरह भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक लम्स फ्री बैटर जो है बनाकर तैयार करेंगे। इस स्लरी को हम ना तो ज़्यादा पतला रखेंगे ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे, मतलब हल्की सी थिक और पतली सी स्लरी जो है हम बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ। मैदा है इसलिए इसमें बहुत ही जल्दी गुठलियाँ वगैरह हो जाती है, तो इसलिए इसे हमें लगातार चलाना है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं स्लरी भी यहाँ पर बनके रेडी हो चुकी है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमने ये स्लरी, ब्रेड स्क्रब और रोल तीनों को रखा है। तो अब हम क्या करेंगे, इस रोल को इस स्लरी में डिप करके इसके ऊपर ब्रेड स्क्रब को जो है अच्छे से लगाकर तैयार करेंगे। लेकिन इसके पहले हम मैदे को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि मैदा जो है बहुत ही जल्दी तले में बैठ जाता है। अब हम क्या करेंगे, एक रोल उठाएँगे और इसे मैदे की स्लरी में अच्छे से डिप करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से डिप कर लिया और अब हम इसके ऊपर स्क्रब लगाएंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और चटपटी सी रेसिपी है। मात्र 10 मिनट में घर में रखी चीज़ों से जो है बहुत ही आसानी से बनके रेडी हो जाती है। बच्चे बड़े सभी इसे पसंद करते हैं। और देखिए थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं एक एक करके मैंने सभी रोल्स के ऊपर स्क्रब जो है लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे लगभग 10 मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे। आप चाहे तो इसे तुरंत फ्राई कर सकते हैं या पहले ही इस तरीके के रोल जो है बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और जब मन चाहे आप इसे गर्मा गर्म फ्राई करके नाश्ते में या चाय के साथ खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने लगभग 10 मिनट के लिए इसे फ्रिज में रखा था। 10 मिनट के बाद मैंने इसे फिर से निकाल लिया है। तो अब हम चलते इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके मैंने पहले ही कढ़ाई में तेल जो है अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल यहाँ पर काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके सभी रोल्स को इसमें फ्राई होने के लिए डाल देंगे। ध्यान रखें इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए गैस की फ्लेम को हाई करके हमें शुरू में अच्छे से तेल को गर्म करना है। और जैसे हम नाश्ते को तेल में डालेंगे तो गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पे लगभग चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करेंगे। शुरू में इस नाश्ते को तेल में डालने के बाद तीन से चार मिनट के लिए ज़रा भी टच नहीं करना है। तीन से चार मिनट के बाद हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से पलटेंगे।
तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस रोल को जो है पलटते हुए फ्राई कर लेना है। आप चाहे तो इस नाश्ते को दो बैच में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इसे एक ही बैच में डाल दिया है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसे बिल्कुल हल्के हाथों से जो है मिक्स किया है। फ्रेंड्स, हर रोज़ मैं आपके साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आती हूँ। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हर रोज़ मैं आपके साथ ऐसी नई नई और आसान रेसिपी जो है लेकर आ सकूँ। चार से पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं नाश्ता जो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। और लीजिए, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी आलू ब्रेड का क्रिस्पी नाश्ता जो है सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इस नाश्ते को सुबह ब्रेकफास्ट में, बच्चों बड़ों के टिफ़िन में या तो अचानक घर में मेहमान आने पर भी इसे बना सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी रेसिपी है, तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसी नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।